Hello guys, welcome to Share Market India YouTube channel.
हमारे साथ तैयार है। तो तब तक कुशल से पूछ ले। कुशल morning.
हाँ sir, Good morning sir.
<laughs> Okay, बताइए भेल के नतीजों का अनुमान।
बहुत ही गुड रहने वाले हैं और शानदार नंबर्स जो है एक्सपेक्टेड है BHEL से सर, और कहीं ना कहीं एक टर्न अराउंड जो है यहाँ।
सच्ची बोल रहे हो आप? अच्छा, मुझे लगा कि सरकास्टिकली बोल रहे हो कि बहुत अच्छे नंबर।
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल सर, और बहुत ही शानदार नंबर्स आने की एक्सपेक्टेशंस है।
अच्छा
टर्न अराउंड की जो है हम उम्मीद लगाकर चल रहे हैं। लगातार सात तिमाहियों के बाद अब कामकाजी मुनाफा जो है, इनफैक्ट लिटरली कामकाजी मुनाफा बनता हुआ नजर आ सकता है घाटे से। अब आप देखिए आय में करीबन करीबन 28 परसेंट के उछाल के साथ 5,703 करोड़ पर कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर सकती है। बेहतर एग्जीक्यूशन से कंपनी की आय में बढ़त रहेगी और साथ ही आप देखिए जिस तरह से इन्होंने ऑपरेशनल एफिशिएंसी दिखाई है उस वजह से कंपनी का जो कामकाजी घाटा था पिछले साल 180 करोड़ रुपए का, इस बारी 44 करोड़ के मुनाफे में तब्दील होता हुआ नजर आएगा। तो मार्जिन पॉजिटिव होंगे ये, और साथ ही कंपनी का ओवरऑल घाटा भी सिग्निफिकेंटली रिड्यूस होने का अनुमान लगाकर चल रहे हैं हम। 231 करोड़ के मुकाबले इस बारी घाटा केवल 45 करोड़ रुपए का कंपनी जो है दर्ज करती हुई दिख सकती है। नए ऑर्डर्स में लगभग 46 परसेंट की ग्रोथ के साथ 5,700 करोड़ के आसपास हम ये एक्सपेक्ट करके करके चल रहे हैं कि इनकी जो ओवरऑल न्यू ऑर्डर्स हैं वो मिलते हुए नजर आएंगे और कुल ऑर्डर बुक लगभग एक लाख नौ हजार करोड़ रुपए पर पहुंचती हुई नजर आएगी। तो हर एक फ्रंट पर कंपनी के काफी बेहतर साइड पर नंबर्स रहेंगे और आगे आने वाले समय में किस तरह से मैनेजमेंट रिसीवेबल्स की स्थिति पर कमेंट्री करती है ये जानना काफी अहम होगा।
ओके, तो भेल अच्छे नंबर्स और वाकई में इस कमजोर बाजार में हरे निशान में दिख रहा है भेल, ये तो कमाल ही कर रहा है। बाकी तो कहाँ आज ग्रीन वाले तो है ही नहीं कोई भी। तो चलिए भेल के अच्छे रिजल्ट्स रहने की संभावना बन सकती है। भेल के चार्ट्स में दम है क्या पालविया साहब?
अनिल जी देखिए, करेक्शन तो स्टॉक में भी हुआ है और लोअर बैंड करेक्शन का जो एक सपोर्ट एरिया है उसके लोअर बैंड के आसपास ट्रेड कर रहा है। इसका सपोर्ट जो है चार्ट पे अभी करेक्शन के बाद वो है करीब पचपन छप्पन रुपए के आसपास, ऑलमोस्ट उसी रेंज उसके पास ट्रेड कर रहा है। तो हमें लगता है देखिए अगर नतीजे अगर अच्छे आते तो यहाँ से हाई प्रोबेबिलिटी के एक पुल बैक का ट्रेड यहाँ से कंटिन्यू होते हुए दिख सकता है, जो कि स्टॉक को 61, 62 की तरफ लेके जा सकता है। तो यहाँ पे बाय किया जा सकता है, 55, 50 ये स्टॉप लॉस रखना होगा। अपसाइड में हमें लगता है ये जिस तरीके से स्टॉक सपोर्ट लेके बाउंस दे रहा है तो 61, 62 तक की अपसाइड यहाँ पे आते हुए दिख सकती है।